Hello students, welcome to JE classes Meerut परिवार। बच्चों, मैं हूं मोनिका पाल और आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट लेकर आई हूं। मतलब हम और आप एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो कि है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सेकंड, उसको स्टार्ट करने वाले हैं। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट भी है और आप सभी बच्चों ने अपने सीनियर से सुना भी होगा, तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टफ सब्जेक्ट लगता है क्योंकि ये सब्जेक्ट जो है थर्ड सेम में पढ़ाया जाने वाला एक कॉमन सब्जेक्ट है जो कि सभी ब्रांचेस में कॉमन है, जैसे कि आपका सी एस में भी आता है, I T में भी आता है और इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन में भी पढ़ाया जाता है। तो काफ़ी सारी ब्रांचेस में अलग-अलग बोर्ड के अकॉर्डिंग ये आपको सब्जेक्ट मिलता है। चूँकि आपकी ब्रांच से रिलेटेड डायरेक्टली सब्जेक्ट नहीं है तो बच्चों को इसमें बहुत ज़्यादा डर लगता है, बहुत टफ सब्जेक्ट ये लगता है। तो बिल्कुल भी इस सब्जेक्ट में अब घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब मैं आपको पढ़ाने के लिए आ गई हूँ। तो अब आप जो भी आपका डर आपके दिमाग में है उसको निकाल दीजिए। तो आज जो है हम इस सब्जेक्ट से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट डिस्कस करने वाले हैं जो कि है Syllabus. देखिए Syllabus जो है ना बच्चों, वो सब्जेक्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हम किसी सब्जेक्ट को स्टार्ट करते हैं तो उस सब्जेक्ट की जो स्ट्रैटेजी हमारे पास होनी चाहिए। जैसे कि जब भी आप कोई काम स्टार्ट करते हैं तो एक रूपरेखा बनाते हैं ना, स्ट्रैटेजी बनाते हैं ना कि मुझे क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है और क्या चीज़ें मुझे अवॉइड करनी है, क्या चीज़ें मुझे इंपॉर्टेंटली इंक्लूड करनी है। तो वो हमारी एक कंप्लीट स्ट्रैटेजी होती है सब्जेक्ट के लिए। तो वो स्ट्रैटेजी कंप्लीट करते समय, स्ट्रैटेजी को बनाते समय बहुत जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो कहलाता है हमारा Syllabus. क्यों? क्योंकि हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जिस भी स्टेट बोर्ड के हम स्टूडेंट हैं, जैसे आप बी टी यू पी के स्टूडेंट हैं या अलग-अलग बोर्ड में भी ये पढ़ाया जाने वाला सब्जेक्ट है, तो उसमें आपके Syllabus में कौन-कौन सी चीज़ें हैं, आपको कौन-कौन से जो टॉपिक हैं वो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। क्योंकि कई बार हम क्या करते हैं, कुछ ऐसे टॉपिक पढ़ लेते हैं जो हमारे Syllabus में होते ही नहीं, और आप कुछ पर्टिकुलर बुक्स आप देखेंगे उनमें ऐसा भी होता है कि आपके Syllabus में तो वो टॉपिक दिए गए लेकिन बुक के अंदर नहीं दिए गए। तो नॉर्मली जो बच्चों की टेंडेंसी होती है वो ये होती है कि जो भी टीचर ने बता दिया या किसी सीनियर ने आपको बता दिया या आपके कॉलेज में जो बुक चल रही है आप उसी बुक को खरीद लेते हैं और उसी बुक के अकॉर्डिंग पढ़ना शुरू कर देते हैं। जबकि हमेशा हर एक बुक में शुरुआत में ही Syllabus के पेज लगे होते हैं, लेकिन कोई इस पर नज़र नहीं दौड़ाता। आप सीधे-सीधे क्या करते हैं, चैप्टर पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं या आपको जो भी टीचर ने नोट्स दे दिए आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं, आप क्या करें, ज़रूर Syllabus पर एक बार नज़र दौड़ा लें, आप देख लें कि जो जो टॉपिक है आपको Syllabus में दिए गए हैं वही आप पढ़ें और आप उनसे बाहर के कोई टॉपिक ना पढ़ें और कुछ ऐसा टॉपिक भी ना हो जो आप उसके अनुसार छोड़ दें। इसीलिए मैं कह रही हूँ Syllabus बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ साथ Syllabus में जो हमारे टॉपिक्स दिए होते हैं उनमें हमें ये भी देखना है कि कौन से टॉपिक हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं और कुछ टॉपिक हमारे ऐसे भी हैं जो कम इंपॉर्टेंस रखते हैं। देखिए Syllabus में जितने भी टॉपिक दिए ना, कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं है कि जो इम्पोर्टेंट ना हो।
क्योंकि आपके Diploma के Syllabus में जो टॉपिक दिए गए वो सभी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। हाँ, उनका प्रायोरिटी ज़रूर अलग-अलग हो सकता है कि कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, कुछ कम इंपॉर्टेंट होंगे। तो बस आज की क्लास में हम वही सारे टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं कि कौन-कौन से चैप्टर हमें पढ़ने हैं और उन चैप्टर के अंदर हमें कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं और कौन सा टॉपिक हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन सा टॉपिक कम इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टूडेंट, Syllabus को एक बार हम देख लेते हैं। देखिए, आप देख रहे हैं हमें टोटल छः चैप्टर्स हैं जो कि हमें इस सब्जेक्ट में कंप्लीट करने हैं। तो पहला ही आप देख रहे हैं वो है एसी थ्योरी। एसी थ्योरी मतलब हम यहाँ प्रत्यावर्ती राशि जो है, यानी प्रत्यावर्ती धारा के सिद्धांत पढ़ेंगे। इसको हिंदी में भी आपको साथ-साथ बताती रहूँगी क्योंकि बीटीयूपी में जो Syllabus दिया होता है ना बच्चों, वो इंग्लिश में ही दिया होता है। तो मैं आपको टर्म्स जो हैं वो साथ-साथ इंग्लिश के साथ-साथ हिंदी में भी कन्वर्ट करके बताती रहूँगी। तो एसी थ्योरी मतलब प्रत्यावर्ती राशि के सिद्धांत। देखिए, प्रत्यावर्ती राशि या ऑल्टरनेटिंग current जो होती है उसके कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, उससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट छोटी-छोटी शब्दावली है वो हम इसमें पढ़ेंगे। साथ-साथ प्रत्यावर्ती राशि को किस तरीके से फेजर के रूप में यानी सदिश के रूप में किस तरह से हम व्यक्त कर सकते हैं ये हम पढ़ेंगे। और साथ-साथ जो हमारी ऑल्टरनेटिंग क्वांटिटी जो कि इंपॉर्टेंट क्वांटिटी है वोल्टेज और current, उन वोल्टेज और current का अलग-अलग परिपथों में क्या संबंध होता है, ये एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें से एक ज़रूर पूछ लिया जाता है। आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो उसमें एक आरएलसी परिपथ होता है, यानी जिसमें रेजिस्टेंस लगा हो, इंडक्टेंस लगा हो और कैपेसिटेंस लगा हो, तीनों लगे हैं। इनमें वोल्टेज और धारा के बीच में क्या फेज संबंध होता है ये पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो इसमें अलग-अलग तरह के हम सर्किट पढ़ेंगे, प्योर रेजिस्टिव पढ़ेंगे, प्योर कैपेसिटिव पढ़ेंगे, प्योर इंडक्टिव पढ़ेंगे। इसके अलावा इनके कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे जैसे कि रेजिस्टिव और इंडक्टिव यानी आरएल, इसी तरह से आरसी पढ़ेंगे रेजिस्टिव और कैपेसिटिव, और लास्ट में पढ़ेंगे आरएलसी यानी रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस। तीनों के कॉम्बिनेशन का जो परिपथ होगा उसमें वोल्टेज और धारा के बीच में क्या संबंध होता है वो हम इसमें पढ़ेंगे। ठीक है, इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारे हमारे आ जाते हैं, रेजोनेंस का क्वेश्चन आ जाता है, यानी सीरीज रेजोनेंस और पैरेलल रेजोनेंस क्या होती है, इसका क्वेश्चन भी इसमें बन जाता है। और इनमें डिफरेंट जो सर्किट है इनमें पावर का एक्सप्रेशन का क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर में पूछा गया था। तो इसमें काफ़ी छोटे-छोटे टॉपिक हैं जो हमारे बेसिक टॉपिक हैं वो हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ लिए जाते हैं। एक और चीज़ जो मैं स्किप कर गई हूँ उसमें न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वाले चैप्टर से एक न्यूमेरिकल भी आप देखेंगे ना, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर्स में हमारे न्यूमेरिकल भी जरूर आए हैं, यानी कि जो स्टैंडर्ड इक्वेशन हम इसमें पढ़ेंगे V is equals to V M sine omega T, I is equals to I M sine omega T. तो इन स्टैंडर्ड इक्वेशन के क्वेश्चन आपको दिए गए होंगे जिसमें आर एम एस वैल्यू पूछ ली होगी, फैक्टर पूछ लिया गया होगा, या इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस से संबंधित हमारे फॉर्मूले आ जाते हैं, है ना, इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस इसमें पढ़ेंगे हम, एक्सी एक्सएल जो होते हैं, और इनसे बेस्ड हमारे न्यूमेरिकल भी इस चैप्टर में पूछ लिए जाते हैं। तो अगर मैं कुल मिला के कहूँ ना तो चैप्टर वन अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है। इसमें हमारे छोटे छोटे जो क्वेश्चन है, छोटे छोटे जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्हें हम ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। अगला जो चैप्टर है वो है three phase supply. Three phase supply यानी थ्री फेज ही सप्लाई की ये बात कर रहा है। अभी तक आपने सिंगल फेज सप्लाई के बारे में पढ़ा, लेकिन इंडस्ट्रीज में यानी उद्योगों में थ्री फेज सप्लाई की अपनी अलग इंपॉर्टेंस है। तो ये थ्री फेज सप्लाई क्या है, किस तरीके से ये काम करती है, थ्री फेज सप्लाई के अपने क्या इंपॉर्टेंस है यानी इसके क्या लाभ है, और सिंगल फेज सप्लाई की तुलना में अगर हम थ्री फेज सप्लाई का तुलनात्मक अध्ययन में कहूँ, कंपैरेटिव स्टडीज में पढ़ेंगे। ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्री फेज सप्लाई का क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। कैसे कैसे पूछा गया है कि सिंगल फेज और थ्री फेज की कंपैरिजन कीजिए, थ्री फेज सप्लाई के क्या लाभ है, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। साथ साथ एक जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें टॉपिक है जो हम पढ़ेंगे कि थ्री फेज सप्लाई के कनेक्शन। थ्री फेज सप्लाई में दो तरह के कनेक्शन होते हैं, स्टार कनेक्शन और डेल्टा कनेक्शन। तो स्टार और डेल्टा कई बार दोनों पूछ लिए जाते हैं या दोनों में से एक भी पूछ लिया जाता है। यानी थ्री फेज सप्लाई कनेक्शन बताइए कितने प्रकार के होते हैं, यानी दोनों की बात कर रहा है, स्टार और डेल्टा दोनों पूछे जा रहा है। या फिर कई बार पर्टिकुलरली भी पूछ लिया गया है कि डेल्टा कनेक्शन में बताइए वोल्टता और धारा में क्या संबंध होता है, या फिर स्टार कनेक्शन में बताइए डेल्टा सॉरी स्टार कनेक्शन में बताइए धारा और वोल्टेज में क्या संबंध होता है। तो इसमें स्टार और डेल्टा कनेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हम काफ़ी अच्छे से पढ़ेंगे, समझाएंगे आपको, अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। उसके बाद तीसरा जो चैप्टर है ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर को हिंदी में परिणाम मित्र भी कहते हैं, क्योंकि जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में देखेंगे ना तो हिंदी अनुवाद में इसको ट्रांसफार्मर ना लिख के परिणामित्र भी लिखा गया है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ट्रांसफार्मर को हम हिंदी में परिणामित्र कहते हैं। तो इसमें हम पढ़ेंगे कि ट्रांसफार्मर का क्या वर्किंग प्रिंसिपल है, कार्य सिद्धांत क्या है, किस तरीके से काम करता है, इसकी कार्य प्रणाली पढ़ेंगे और कंस्ट्रक्शन भी पढ़ेंगे, संरचना यानी ट्रांसफार्मर की जो कंस्ट्रक्शन होती है वो किस तरीके से होती है। साथ ही साथ ट्रांसफार्मर से रिलेटेड छोटे छोटे टर्म्स है, जैसे ट्रांसफार्मर एफिशिएंसी का क्वेश्चन पूछा गया था पिछले साल, तो ट्रांसफार्मर एफिशिएंसी क्या है, मैक्सिमम एफिशिएंसी का क्या कंडीशन है, क्या शर्त है, ये पूछा गया। और ट्रांसफार्मर में वोल्टेज रेगुलेशन क्या है, इसको परिभाषित कीजिए, ये भी हम पढ़ेंगे। और साथ ही साथ ट्रांसफार्मर में लॉसेस यानी ट्रांसफार्मर में होने वाली हानियाँ क्या होती हैं, कितने प्रकार की हानियाँ होती हैं, ये क्वेश्चन भी पिछले साल पूछा गया है। इंपॉर्टेंट आप समझ सकते हैं कि है कितना ये। तो ट्रांसफार्मर के लॉसेस और ट्रांसफार्मर के होने वाले टेस्ट यानी ट्रांसफार्मर परीक्षण के बारे में भी हम इसमें पढ़ेंगे।
अगला चैप्टर देख लेते हैं, यह है डीसी मशीन का। देखिए डीसी मशीन में ना बच्चों दो तरह की मशीन आती है। नाम से पता चल रहा है डीसी मशीन मतलब ऐसी मशीनें जो डीसी सप्लाई पर काम करती हों वो क्या कहलाती है, हमारी डीसी मशीन्स कहलाती हैं। डीसी मशीन्स दो तरह की हो सकती हैं, जनरेटर और हमारा मोटर, यानी डीसी मोटर पढ़ेंगे उसमें डीसी जनरेटर भी पढ़ेंगे। तो डीसी जनरेटर का वर्किंग प्रिंसिपल पढ़ेंगे, किस तरीके से काम करता है इसका हम वर्किंग पढ़ेंगे, कार्य प्रणाली पढ़ेंगे। इसमें इंपॉर्टेंट है डीसी जनरेटर में ईएमएफ इक्वेशन का जो क्वेश्चन है वो पूछा गया। आप देखेंगे पिछले दो तीन साल के जब आप पेपर ऑब्जर्व करेंगे तो इसमें जो ईएमएफ इक्वेशन वाला जो पोर्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी डीसी जनरेटर जो होता है उसमें उसका विभव समीकरण जो है उसका व्यंजक आप स्थापित कीजिए, इसका जो डेरिवेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा डीसी मोटर जो है, डीसी मोटर में हमारी कई तरह की डीसी मोटर हो सकते हैं। सिमिलरली डीसी जनरेटर के भी कई टाइप होते हैं। तो डीसी जनरेटर के प्रकार, डीसी मोटर के प्रकार पढ़ेंगे, डीसी मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल पढ़ेंगे, किस तरीके से वो काम करती हैं। और इनमें ना इंपॉर्टेंट जो है ना डीसी मोटर में मैं वो कहूँगी इनके ग्राफ हैं कुछ, डीसी मोटर के बहुत सारे ग्राफ हैं, स्पीड का ग्राफ है, टॉर्क का ग्राफ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डीसी मोटर कितने प्रकार की होती है, सीरीज होती है, शंट होती है, कंपाउंड होती है, वो आगे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करना मुझे। तो हम डीसी मोटर के प्रकार पढ़ेंगे और डीसी मोटर में ना ग्राफ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, टॉर्क ग्राफ, स्पीड ग्राफ, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनेशन में दो से तीन बार ये पूछा गया है पिछले हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में। इसके बाद हम बात करें सिंक्रोनस मशीन। तो सिंक्रोनस मशीन में हम दो तरह की मशीन्स पढ़ेंगे। सिंक्रोनस मशीन में दो हमारे आते हैं, ऑल्टरनेटर और सिंक्रोनस मोटर। तो जो हमारे ऑल्टरनेटर्स यानी जिनको हिंदी में प्रत्यावर्तक कहते हैं, प्रत्यावर्तक क्या है, किस तरीके से ये काम करते हैं और इनका वर्किंग प्रिंसिपल पढ़ेंगे, है ना। और क्षेत्र उत्तेजन का यानी फील्ड एक्साइटेशन का इन पर क्या प्रभाव पड़ता है, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है क्वेश्चन में, आ, हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको हम ज़रूर अच्छे से पढ़ेंगे। इसके अलावा फिर हमारा सिंक्रोनस मशीन में दूसरा जो पोर्शन आता है वो आता है सिंक्रोनस मोटर। सिंक्रोनस मोटर यानी हिंदी में से कहते हैं तुल्यकाली मोटर। तो तुल्यकाली मोटर क्या है और तुल्यकाली मोटर के उपयोग बहुत इंपॉर्टेंट है कि तुल्यकाली मोटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, यानी एप्लीकेशंस ऑफ सिंक्रोनस मोटर क्या है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें ध्यान से उसको पढ़ना है। उसके बाद लास्ट जो हमारा चैप्टर है, चैप्टर नंबर सिक्स, वो है इंडक्शन मोटर का। तो इंडक्शन मोटर जो है बच्चों वो फेज सप्लाई के आधार पर दो प्रकार की हो सकती है। इंडक्शन मोटर दो प्रकार की कैसे हो सकती है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर और दूसरा हमारा हो सकता है single phase induction motor. Induction motor को हिंदी में कहते हैं प्रेरण मोटर। इन इंडक्शन मोटर का अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंस है। थ्री फेज इंडक्शन मोटर जो होती है इंडस्ट्रीज में यूज़ होती है और सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का यूज़ हम घरों में अपने घरेलू उपकरण में करते हैं।
तो थ्री फेज इंडक्शन मोटर नाम से पता चल रहा है, जो थ्री फेज सप्लाई पे काम करती है वो थ्री फेज इंडक्शन मोटर, और जो सिंगल फेज सप्लाई पे काम करती है वो हमारी सिंगल फेज इंडक्शन मोटर कहलाती है। तो थ्री फेज इंडक्शन मोटर किस तरीके से काम करती है, क्या उनका वर्किंग प्रिंसिपल है, किस तरीके से यह इनको हम स्टार्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। और साथ ही साथ फिर सिंगल फेज इंडक्शन मोटर आती है। सिंगल फेज इंडक्शन मोटर क्या होती है, क्या इनका वर्किंग प्रिंसिपल होता है, ये सेल्फ स्टार्ट क्यों नहीं होती, क्या हम ऐसा अरेंजमेंट करते हैं इन्हें स्टार्ट कराने के लिए, कई तरह की हमारी इंडक्शन मोटर है, तो इस पे बेस्ड भी क्वेश्चन आ जाता है। साथ ही साथ मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गई, डीसी मशीन में ना, डीसी मशीन में डीसी मोटर को स्टार्ट करने की विधियाँ पूछ ली जाती हैं, ये पूछी गई हैं पिछले क्वेश्चन पेपर में हमारे, कई बार आया इसका क्वेश्चन कि डीसी मोटर का जो स्टार्टर्स हैं उनको समझाइए, तो इसके स्टार्टर्स भी हमारे पूछ लिए जाते हैं। तो चाहे हम डीसी मोटर की बात करें, सिंक्रोनस मोटर की बात करें या थ्री फेज इंडक्शन मोटर की बात करें, तो इनके स्टार्टिंग मेथड हमें पता होना चाहिए। तो ये कुल मिला के हमारे छह चैप्टर्स थे, जो कि हर एक चैप्टर ना बच्चों अपने आप में बिल्कुल अलग है, कोई भी चैप्टर एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है, बहुत अलग अलग चैप्टर्स हैं और हर एक चैप्टर में आपको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें और इम्पॉर्टेंट चीज़ें मिलेंगी। ये मैं कहूँ ना पूरी Electrical इंजीनियरिंग का जो पूरा क्रीम है, जो पूरा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो निकाल के आपके सब्जेक्ट में डाली गई है। तो हर एक टॉपिक अपने आप में, हर एक चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी चैप्टर को, किसी भी टॉपिक को हमें लाइटली नहीं लेना, सभी एग्जामिनेशन में इक्वली इंपॉर्टेंट आए हैं। आप जब एनालिसिस करेंगे तो सभी के चैप्टर में से काफ़ी क्वेश्चन हमारे पूछे गए हैं, तो इक्वल इंपॉर्टेंस ये रखते हैं, हमें किसी भी चैप्टर को कम या ज़्यादा नहीं आंकना। न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से केवल आपका चैप्टर वन है जो कि इंपॉर्टेंट है, जिससे न्यूमेरिकल काफ़ी बार लगातार पूछे जा चुके हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो I hope आपको हमारा Syllabus का जो पूरा मैंने एक्सप्लेनेशन दिया वो अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपको ये भी समझ में आया होगा कि हर एक चैप्टर में कौन कौन से टॉपिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टूडेंट्स, बस अब हम ज़्यादा समय आपका नहीं लेंगे, अगली क्लास में आपसे अपने चैप्टर वन के साथ मिलेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चैप्टर वन बेसिक टॉपिक है, बेसिक चैप्टर है, तो उसको आपको मिस नहीं करना, उसको ज़रूर ज़रूर अटेंड करना है। बाकी स्टूडेंट्स आप सभी जानते हैं कि हमारा official application JE CLASSES Meerut के नाम से प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। आप इसको आज ही डाउनलोड कर लें क्योंकि इस एप्लीकेशन से आपको मल्टीपल बेनिफिट होने वाले हैं। आपको सारी वीडियो क्लासेस इस पर मिलेंगी, आपको टेस्ट सीरीज मिलेंगी, आपको सारे नोट्स का पीडीएफ इस पर अवेलेबल होगा। तो आप आज ही इसको डाउनलोड करें और आप इससे मैक्सिमम बेनिफिट लें। साथ ही साथ अपने साथियों को, दोस्तों को भी इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो स्टूडेंट्स भी इसका फ़ायदा उठा सके। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज की क्लास को यहीं पे ख़त्म करते हैं और अगली क्लास हमारी बहुत मज़ेदार होने वाली है। अगली क्लास को भूल कर भी आपको मिस नहीं करना है। जल्दी आपसे अगली क्लास में मिलेंगे चैप्टर वन के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।